नमस्कार दोस्तों एक बाद फिस स्वागत है आपका AP Classes के इस न्यू वीडियो में दोस्तों आज का जो वीडियो है वो है आपका सामान ग्यान एवं समसाई घटनाओ पे दोस्तों आज का वीडियो सुरू करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि जिन लोगों ने भी तक सब्सक्राइब नहीं किया है मैंने चैनल को वो लोग प्लीज सब्सक्राइब कर ले और हाँ दोस्तों साथी बैल आइकन को दवाना ना भूजे क्योंकि अगर आपने बैल आइकन को नहीं दवाया तो आपको नहीं मिलेगा नोडिविकेशन तो अगर आपको नोडिविकेशन चाहिए दोस्तों तो बैल आइकन को अवाश्य दवाए तो चलिए देखते हैं पहला प्रश्ण कि भारती वायु सेना ने किस राज्जी के तूतिंग में अपने एडवांस लेंडिंग ग्राउंड का परिचालन्ज सुरू कर दिया है चार अप्शन्स आपको आपकी स्क्रीन पर दिख रहे हैं जिन में से आपको उत्तर बताना है तो खुछ समय देता हूँ दोस्तो इसका जो सही उत्तर है इस प्रश्ण का कि भारती वायु सेना ने जिस राज्जी के तूतिंग में अपने एडवांस लेंडिंग ग्राउंड क परिचालन सुरू किया है वो है आपका अड़ाचल प्रदेश अगला प्रश्ण निमलिखित में से किस राज्ज ने 17 OVC जातियों को अनुसूचित जातियों की स्त्रेडी में सामिल किया है निमलिखित में से किस राज्ज ने 17 OVC जातियों को अनुसूचित जातियों की स् अप्शन्स आपकी स्क्रीन पर है दोस्तों चूस किए इसमें से सही उत्तर इस प्रशन का जो सही उत्तर है वो है आपका उत्तर प्रदेश अगला प्रशन केंद्र सरकार ने इवीजा पर आये क्रूज पर्यटकों को बायोमेट्रिक नमंकन से किस वर्स तक छूट प्रदान की है इस प्रशन का जो सही उत्तर है वो है आपका क्या दो हजा बीस अगला प्रशन केंद्र सरकार ने नियंत्र रेखा के पास कितने हजार बंकरों के निर्माण को मंजूरी दी है अगला प्रशन भारत के किस राज में विस्व के सबसे बड़े अस्पताल को बनाए जाने की मंजूरी प्रदान की गई है भारत के किस राज में विस्व के सबसे बड़े अस्पताल को बनाए जाने की मंजूरी प्रदान की है options हैं दोस्तों सही उत्तर का chain करना है आपको और इस प्रश्ण का जो सही उत्तर है देखते हैं कितने लोगों का सही हुआ है और इस प्रश्ण का सही उत्तर है वो है आपका बिहार अगला प्रश्ण किस राज में बिना अनुमती के लाउड स्पीकर बजाने पर प्रतिवंद लगा दिया गया है ये तो दोस्तों सभी को पताई होगा और सभी ने समाचार पत्रों के माध्यम से भी सुना होगा कि कहाँ पर लाउड स्पीकर बजाने पर प्रतिवंद लगा दिया गया है बिना अगला प्रशन केंद्र सरकार ने नियंतर रेखा के पास कितने हजार बंकरों के निर्मान को मंजूरी दी है यह प्रशन दोस्तों रिपीट हो गया है और इसके लिए माफी चाहेंगे और इसका सही उत्तर हम बताई चुके हैं आपको 14,000 अल्गा प्रशन के किस देश में बच्चों को गंभीर आनुवानसिक बीमारियों से बचाने की दिसा में एतिहासिक 3 पैरेंट बेबीज पहल को मंजूरी दे दी है इस प्रशन का जो सही उत्तर है क्या है आपका डिटेन अगला प्रश्न नासा द्वारा हाली में अपने किस प्रसिद्ध अंतरिक्षियान को सेवा निव्रत्त किया गया है औप्शन्स आपकी स्क्रीन पर आप देख रहे हैं और सही उत्तर का चैन कीजिए दोस्तों सही उत्तर क्या है आपका डॉन अगला प्रश्न प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी ने किस इस्थान पर कैंसर केंद्र और सुपर स्पेशियल्टी अस्पताल की आधार सिलार रखी है प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी ने किस इस्थान पर कैंसर केंद्र और सुपर स्पेशियल्टी अस्पताल की आधार सिलार रखी है सही उत्तर का चुनाओ करना है दोस्तों आपको उप्षन्स में से और सही उत्तर है इस प्रश्ण का क्या बारा नशी अगला प्रश्ण सेना निसानेवाजी इकाई के सतेंद्र सिंग ने साथमी रास्टी इनिसानेवाजी चैंपियनसिक में कौन सा पदक जीता है इस प्रश्ण का सही उत्तर दोस्तों आना चाहिए करेंट अफेर से प्रश्ण है ये सही उत्तर क्या है इसका प्रश्ण अगला प्रश्ण केंग्र सरकार ने चैक के फॉर्मों को अंग्रेजी के अत्रिक्त किस भासा में छापने के आदेज जारी किये हैं जो भी तक आपको चैक के जो फॉर्म मिलते थे वो केवल अंग्रेजी भासा में होते थे तो उसने अब वी किया है कि इन सरकार ने की एक और भासा में जो है वो अंग्रेजी की अत्रिक्त भी छापे जाए चेक के पवों को तो सही उत्तर है इसका क्या दोस्तों आपको options में से है हिंदी अगला प्रश्ण किस राज्य सरकार ने भीमा कुरेगाओं हिंसा की न्याइक जाच का आदेज दिया है किस राज्य सरगार ने भीमा कोरे गाउं हिंसा की न्याइक जाज कादेश दिया है options में से आपको बताना है काफी चर्चित हिंसा थी ये और ये काफी अभी हाली में सवाचार पत्रों में काफी सुर्गियों में रही और न्यूस पेपर में भी रही न्यूस में भी रही और इसमें भीमा कोरे गाउं हिंसा की न्याइक जाज कादेश जिस राज्य ने दिया है उसका सही उत्तर है महरास्ट अगला मरशन उत्तर कोरिया और किस देश के बीच नौ जन्वरी 2018 को दो से अधिक सालों के बाद पहली बार अपचारिक बातचीत हुई है उत्तर कोरिया काफी फेमस देश है ये उत्तर कोरिया हम ऐसा सुर्खियों में रहता है और तो उत्तर कोरिया और किस देश के बीच 9 जनवरी 2018 को दो से अधिक सालों के बाद पहली बार अपचारिक बातचीत हुई है सही उत्तर क्या है आपका सही उत्तर है आपका दक्षिन कोरिया अगला प्रेशन केंद्र सरकार ने मेक इंडिया के तहएट किस देश की कंपनी कंगनम के साथ 32,640 करोड रुपए का माइन काउंटर मेजर बैसल स्रक्षा सौधा रद्ध कर दिया है मेक इंडिया के तहएट कौन सा सौधा रद्ध हुआ है कंपनी कंगनम के साथ किस देश की यो कंपनी है वो आपको बताना है और सौधा था 32,640 करोड रुपए का और ये सौधा था माइन काउंटर मेजर बैसल स्रक्षा सौधा सौधा सही उत्तर क्या है दक्षन कोरिया अगला प्रशन हाली में किस राज में सिगनेचर ब्रिज का उधगातन किया गया है दोस्तों इसका उप्षन तो सभी को ही पता होगा और आंसर गलत नहीं होना चाहिए जो लोग भी निउस पेपर पढ़ते हैं और समाचार पत्र एगर द देखते हैं तो उनको जुरूर पता होगा कि किस राज में है सिगनेचर ब्रिज और सभी का यह उत्तर सही होना चाहिए और सही उत्तर है आपका दिल्ली अगला प्रशन विश्ट नगर दिवस विशुभर में किस दिन मनाया जाता है? सही उत्तर गया है आपका 31 अटूबर अगला प्रश्ण किस देश के बल्लेवाज ने सचिन तेंदुलकर को पचाल कर टैस्ट क्रिकेट में 12,000 रन बनाने वाले सबसे युवा खिलाडी बन गए है अगला प्रश्ण किस राज्य सरकार ने हाली में एरो स्पेस तथा वच्छा निर्मान नीत 2019 को लाँच किया है किस राज्य सरकार ने हाली में एरो स्पेस तथा रच्छा निर्मान नीत 2019 को लाँच किया है सही उत्तर कुडी सा सरकार अगला प्रश्ण नेम्ड मेंस से कौन सा राज्य दस्मी वार राष्टिय साइकलिंग चैंपियन बना है कौन सा राज्य जैसा है जो दस्मी वार राष्टिय साइकलिंग चैंपियन बना है इस प्रश्ण का सही उत्तर तो सही उत्तर है आपका केरल अगला प्रश्ण आपका जो अपिचा का प्रखर हो था और ये कहाँ का है options आपको दिख रहे हैंगे थोड़े confusing है options लेकिन जिनको पता है वो सही उत्तर बताएगा जरूर और मुझे उम्मीद है कि सही उत्तर सभी लोगों का ही सही है और सही उत्तर है आपका क्या है जावाद अगला प्रशन हाली में किस देश ने विश्ब का पहला blue bond जारी किया है सही उत्तर आपका क्या है सेसेल्स अगला प्रश्ण भारती रेल ने किस राज्ज में 100 साल पुराना पुल महग 7 घंटे में तयार कर दिया था और सही उत्तर है आपका क्या उत्तर प्रदेश अगला प्रश्ण किस समस्या से निपटने के लिए केंद्र सरकार ने Integrated Voice Response System मतलब IVRS सिस्टम लाँच किया अगर कोई IVRS की अब से फुल फॉर्म पूछे तो अब बता सकते है Integrated Voice Response System इसको लाँच किया है तो केंद्र सरकार ने जो IVRS प्रडाली है Integrated Voice Response System जो लाँच किया है वो किस समस्या के लिए किया है उसका आंसर है कॉल ट्रॉप की समस्या अगरा प्रश्ण भारत ने किस देश के किये समझोते के तहट मुसलिम महलाओं को पहली वार पुरुसाथी के बिना हज यात्रा के लिए भीजने का निर्णे किया है तो किस देश के साथ समझोता किया है भारत ने जिसके तहट मुसलिम महलाओं को पहली वार पुरुसाथी के बिना मतलब अकेले भी जा सकती है वो हजियात्रा के लिए तो किस देश के साथ ऐसा समझाता किया है भारत ने और इसका जो सही उत्तर है क्या है सौधी अरब तो दोस्तों ये था आज का वीडियो उमीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंदा दोस्तों कमेंट करके बताइए जरूर कि आपका स्कोर क्या है तो दोस्तों इस वीडियो के लिए इतने ही फिर मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद